Welcome to next exam. आज है 8 अगस्त 2022 और 8 अगस्त 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अभी राष्ट्रीय हथकरघा दिवस क्यों मनाया जाता है? तो सामाजिक आर्थिक विकास में हथकरघा उद्योग के योगदान को उजागर करने और इस क्षेत्र के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। अच्छा, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की शुरुआत कब हुई थी? 2015 में। कब? 2015 में इसे पहली बार मनाया गया था। अच्छा, अभी 6 अगस्त को हिरोशिमा दिवस मनाया गया। 5 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस मनाया गया। 2 अगस्त को पिंगली वेंकैया की 146वीं जयंती मनाई गई और पिंगली वेंकैया इन्होंने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का बेसिक डिजाइन तैयार किया था। अच्छा, 1 अगस्त को मुस्लिम महिला अधिकार दिवस और वर्ल्ड लंग कैंसर डे मनाया गया। तो अगस्त में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का निर्णय लिया है? तो अभी उत्तराखंड सरकार ने अपने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत भाषी गांव विकसित करने का निर्णय लिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। उत्तराखंड सरकार हर जिले में एक ऐसा गांव डेवलप करेगी जहां के लोग बोलचाल की भाषा में संस्कृत का उपयोग करेंगे, क्योंकि संस्कृत उत्तराखंड की दूसरी आधिकारिक भाषा है।
अब उत्तराखंड, तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। देहरादून विंटर कैपिटल है और उत्तराखंड की जो समर कैपिटल है वो है गैरसैंण। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी भारत का पहला हिमालयन मसाला उद्यान उत्तराखंड के रानीखेत में स्थापित किया गया। उत्तराखंड में ऑपरेशन मुक्ति अभियान फिर से शुरू किया गया है। मुख्यमंत्री उदीयमान खिलाड़ी उन्नयन योजना ये उत्तराखंड में शुरू हुई है और उत्तराखंड में पहली बार दुर्लभ मांसाहारी पौधे की प्रजाति मिली है। स्वास्थ्य क्षेत्र में ड्रोन लॉन्च करने वाला पहला राज्य उत्तराखंड बना है। अच्छा, उत्तराखंड में हरेला पर्व मनाया जाता है, फूलदेई त्योहार मनाया जाता है। फूलों की घाटी भी उत्तराखंड में है, ध्यान रखना, फूलों की घाटी उत्तराखंड में है और शांत घाटी, शांत घाटी केरल में है। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। अब सबसे पुराना है इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है, इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। अच्छा, फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? उत्तराखंड के देहरादून में। और इसकी अभी प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर कौन है? Renu Singh, F R I यानी कि फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसकी निदेशक हैं रेणु सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस पूर्व भारतीय खिलाड़ी को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो अभी तमिलनाडु के Vels institute of science and technology के बारे में दीक्षांत समारोह में सुरेश रैना को डॉक्टरेट की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में विनेश फोगाट ने फ्री स्टाइल कुश्ती में कौन सा पदक जीता है? तो इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स में विनेश फोगाट ने तिरपन किलोग्राम वर्ग की फ्री स्टाइल कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, ये हैं विनेश फोगाट। अच्छा, इस बार के कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ चल रहे हैं कि कई बार मैंने आपको बता दिया है, बर्मिंघम में चल रहे हैं। ये कौन से नंबर के कॉमनवेल्थ गेम्स हैं? बाईसवें नंबर के कॉमनवेल्थ गेम्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना की शुरुआत की है? तो अभी गुजरात के चीफ मिनिस्टर ने इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना की शुरुआत की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये जो योजना है इससे कृषि के क्षेत्र में ड्रोन के उपयोग को महत्वपूर्ण योगदान मिलेगा। अब इफ्को, इफ्को की फुल फॉर्म क्या है? इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेशन। इसकी स्थापना कब हुई? 1967 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? दिलीप संघानी। कौन है? दिलीप संघानी।
अब गुजरात, तो ये है मैप में गुजरात। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। गुजरात के चीफ मिनिस्टर कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। और गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अच्छा, अभी सब्सिडी के आधार पर सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला पहला राज्य गुजरात बना है। गुजरात पुलिस की एएफआईआर प्रणाली का उद्घाटन गृह मंत्री अमित शाह ने किया है। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 की मेजबानी गुजरात करेगा। स्टील स्लैंग से बनी भारत की पहली सड़क का उद्घाटन गुजरात के सूरत में हुआ है। और बालिका पंचायत शुरू करने वाला देश का पहला राज्य गुजरात बना है। अच्छा, गुजरात में गिरी नेशनल पार्क है, ये एशियाटिक लॉयंस के लिए फेमस है। सरदार सरोवर डैम गुजरात में है, नल सरोवर लेक गुजरात में है, थोल लेक, कंकड़िया लेक और खिजाड़िया लेक ये भी गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आजाद हिंद फौज के मेजर का निधन हुआ है, उनका नाम क्या है? तो आजाद हिंद फौज के मेजर थे ईश्वर लाल, इनका अभी बानवे वर्ष की उम्र में सिंगापुर में निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये थे ईश्वर लाल, इन्होंने नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नेतृत्व में काम किया था और अभी सिंगापुर में बानवे वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एनआईएसजी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने एनआईएसजी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एनआईएसजी इसकी फुल फॉर्म क्या है? National institute for smart government. क्या है? National institute for smart government. इसके साथ अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अब आंध्र प्रदेश, तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, ध्यान रखना, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। कृषि अवसंरचना कोष के उपयोग में अभी आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट लागू करने का निर्णय अभी आंध्र प्रदेश सरकार ने लिया है। आंध्र प्रदेश की जानवी डोंगेती एएटीसी की सबसे कम उम्र की एनालॉग अंतरिक्ष यात्री बनी है और डीपीआईआईटी द्वारा जारी ease of doing business index 2022 में आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है। अच्छा, आंध्र प्रदेश में कोलेरू लेक है और पुलिकट लेक है, पापीकोंडा नेशनल पार्क और श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क ये भी आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने किस देश को हराकर S A F F under twenty football championship जीती है? तो अभी अपने देश भारत ने बांग्लादेश को हराकर S A F F under twenty football championship जीती। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब एस ए एफ एफ यानी कि साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। क्या है? South Asian football federation. अब ये बांग्लादेश ने जीती है तो ये है मैप में बांग्लादेश। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका। बांग्लादेश की प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? शेख हसीना। और बांग्लादेश के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? अब्दुल्ला हामिद। अभी वसीफा नाजरीन केटू फतेह करने वाली बांग्लादेश की पहली महिला बनी। बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं तमीम इकबाल। इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की। बांग्लादेश ने मुस्तफिजुर रहमान को भारत में अपना उच्चायुक्त नियुक्त किया और सत्रह में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव में बांग्लादेश को कंट्री ऑफ़ फोकस चुना गया। बांग्लादेश पहली अपनी डिजिटल जनगणना कर रहा है। पहली डिजिटल जनगणना बांग्लादेश कर रहा है। इतना आपको बांग्लादेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत कहाँ आयोजित की जाएगी? तो अभी तेरह अगस्त को भारत की पहली डिजिटल लोक अदालत राजस्थान में आयोजित की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब राजस्थान तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान की गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, भारत का पहला सर्व महिला सहकारी बैंक राजस्थान में स्थापित किया जाएगा। राजस्थान सरकार विधानसभा में स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पेश करेगी। झारखंड और आंध्र प्रदेश के बाद राजस्थान यूरेनियम खनन में प्रवेश करने वाला तीसरा राज्य बना। राजस्थान सरकार ने राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की है। राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है और केवलादेव घाना पक्षी विहार भी राजस्थान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट उपहार सूची के डिजिटल संस्करण का अनावरण किया है? तो हमारे केंद्रीय वाणिज्य मंत्री हैं पीयूष गोयल। इन्होंने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट उपहार सूची के डिजिटल संस्करण का अनावरण किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया? तो अभी चीन ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको पता है अभी अमेरिकी हाउस स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने ताइवान की यात्रा की और इसी यात्रा के विरोध में चाइना ने ताइवान के पास अपना अब तक का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज कौन बने हैं? तो अभी वनडे में 8000 रन बनाने वाले पहले बांग्लादेशी बल्लेबाज तमीम इकबाल बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बे ऑप्शन सही है। और अभी इसी वीडियो में मैंने आपको बताया है कि तमीम इकबाल ने अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल से संन्यास की घोषणा की थी और अब इन्होंने जिम्बाब्वे के हरारे में बांग्लादेश के पहले ऐसे खिलाड़ी बनने का रिकॉर्ड बनाया है जिन्होंने 8000 रन वनडे में बना लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जगदीप धनखड़ भारत के कौन से नंबर के उपराष्ट्रपति चुने गए? तो जगदीप धनखड़ ये पश्चिम बंगाल के पूर्व गवर्नर हैं और ये अभी भारत के चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति चुने गए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं जगदीप धनखड़, ये भारत के चौदहवें नंबर के उपराष्ट्रपति चुने गए हैं और अभी ये 11 अगस्त को उपराष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां पहली बार मच्छल महिला क्रिकेट लीग का आयोजन किया गया? तो अभी कश्मीर में पहली बार मच्छल महिला क्रिकेट लीग का आयोजन किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। उत्तरी कश्मीर में भारतीय सेना के स्थानीय अधिकारियों ने ये मच्छल महिला क्रिकेट लीग का आयोजन कराया है। इसमें क्या है, एलओसी के पास जो गांव है मच्छल, पुशवरी, डूंडी, इनकी लड़कियों को ये क्रिकेट लीग में पार्टिसिपेट कराया गया है, जिससे कि वहां पे भी खेल की भावना पैदा हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना शुरू की है? तो अभी गूगल ने आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर इंडिया की उड़ान परियोजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब गूगल ने की तो गूगल के प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में राष्ट्रीय राजमार्गों के गुणवत्ता परीक्षण के लिए किसे चुना गया है? तो अभी उड़ीसा को राष्ट्रीय राजमार्गों की गुणवत्ता परीक्षण के लिए चुना गया, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत पे ने किसे नए सीएफओ के रूप में नामित किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना।
आज के वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT exam always with you. Thanks for watching.